सो हाय दोस्तों, स्वागत करती हूँ एक बार फिर आपका हमारी Bol Fatafat फैमिली में। तो भाई घर के अंदर हुआ है Captaincy Task और ये टास्क जो है वो काफी मजेदार होने वाला है क्योंकि यहाँ पर कई लोगों ने जो है वो जीतने के लिए जो है वो चीटिंग की है। जी हाँ, तो दरअसल घर के अंदर जो है वो दो टीम्स बनाई गई हैं और ऐसे में एक टीम में जो है वो सात कंटेस्टेंट है और एक टीम में जो है वो, अ, छह कंटेस्टेंट हैं। और क्योंकि यहाँ पर जो है वो मुनावर फारूकी क्योंकि घर के कैप्टन है तो उन्हें जो है वो इस पूरे के पूरे टास्क का जो है वो संचालक बनाया गया। अब यहाँ पर हम बात करें दो टीम की, तो एक टीम के अंदर जो कंटेस्टेंट है, जैसे कि घर के अंदर राइवलरी चल रही है उसी हिसाब से जो है वो टीमें बनाई गई हैं। एक टीम के अंदर है जो है वो अंकिता लोखंडे, विकी जैन, मनारा चोपड़ा और क्या नाम है ईशा, समर्थ और औरा, और इनके साथ जो है वो आयशा है। वहीं पर बात करें दूसरी टीम की तो उसके अंदर जो है वो अरुण माशेट्टी, नील भट्ट, ऐश्वर्या शर्मा, रिंकू जी और अभिषेक कुमार, ये लोग हैं। साथ के साथ अनुराग भी इन्हीं की टीम में है। अब यहाँ पर जो टास्क है, टास्क के चलते जो है घर, घर के अंदर जो है एक गार्डन बनाया गया, उसके अंदर जो है वो एप्पल्स के जो है वो ट्री लगाए गए हैं और ऐसे में एज अ कैप्टन जो है वो, अ, मुनावर फारूकी संचालक है और जैसे ही गाना बजेगा घर के अंदर की बागों में बाहर है समथिंग करके कुछ सॉन्ग बजेगा और जैसे ही ये सॉन्ग बजेगा तो उस गार्डन के जो मालिक हैं वो डिस्ट्रैक्ट हो जाएंगे मुनावर फारूकी और बाकी लोगों को मौका मिलेगा कि जाकर जो पेड़ से जो एप्पल गिर रहा है उनको जो एप्पल है वो उठाने का मौका मिलेगा। और ऐसे में जिस टीम के पास ज्यादा एप्पल्स होंगे उस एप्पल्स के ऊपर इन लोगों को कुछ स्टिकर लगाने और उनको जो है वो बॉक्सेस में रखना है। और दोनों टीमों में से एक एक कंटेस्टेंट को जो है वो संचालक बनाया गया। तो एक टीम में से ऐश्वर्या को संचालक बनाया गया और दूसरी टीम में से जो है वो आ, क्या नाम है अंकिता लोखंडे को संचालक बनाया गया, या फिर कहें कि इंस्पेक्शन के लिए उनको जो है वो सिलेक्ट किया गया है। तो ऐसे में अंकिता लोखंडे जब ऐश्वर्या की टीम का इंस्पेक्शन करती है तो वो बहुत सारे जो बोलती हैं एप्पल स्किन के अंदर डिफेक्ट है, ये है वो है। वहीं पर ऐश्वर्या जो है वो संचालक करते हुए दिखाती है कि ये एप्पल ऐसे हैं, ये एप्पल जो है वो वैसे है। और ऐसे में बाद में सब लोग चिल्लाने लग जाते हैं कि भाई ऐश-, अंकिता ने जो है वो झूठ बोला और गलत जो है यहाँ पर इंस्पेक्शन जो है वो एप्पल्स का जो है वो अंकिता लोखंडे ने किया। और सब अंकिता लोखंडे को बोलते हैं कि भाई आप तो जो है वो शु-, जीतने के लिए जो है वो झूठ भी बोल रही है। और ऐसे में हालांकि जो कैप्टन बनता है वो अंकिता लोखंडे की टीम से ही बनता है, यानी कि Isha Malviya बनता है। तो यहाँ पर देखना होगा कि किस बेसिस पर जो है वो Isha Malviya को जो है वो संचालक बनाया गया, क्योंकि लास्ट में जो फैसला है वो घर के कैप्टन यानी कि घर के संचालक का है, मुनावर फारूकी का है। तो देखना होगा कि किस तरीके से क्या ये टास्क हुआ है और किस तरीके से Isha Malviya जो है वो घ-, बनी है घर की कैप्टन। बट हाल फिलहाल क्या कुछ कहना चाहते हैं आप इस, अ, Captaincy Task के बारे में, प्लीज हमें हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और सारे लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल Bol Fatafat को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।